Hey guys, welcome back to our YouTube channel the Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Navratri के सातवें दिन माता कालरात्रि की पूजा की जाती है। देवी कालरात्रि हमेशा ही अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है और शुभ फल प्रदान करती है। यही कारण है कि देवी कालरात्रि को शुभंकरी देवी भी कहा जाता है। माता कालरात्रि की कृपा आकस्मिक संकटों से मुक्ति दिलाती है। देवी कालरात्रि अभय वरदान के साथ भक्त की ग्रह बाधाओं को दूर करती है। इसी के साथ ही माँ कालरात्रि को काली, महाकाली, भद्रकाली, भैरवी, मृत्यु, रुद्रानी, चामुंडा, चंडी, रौद्री और धुमोरना देवी के नाम से भी जाना जाता है। देवी भागवत पुराण के अनुसार देवी कालरात्रि का शरीर अंधकार की तरह काला है। देवी के श्वासोश्वास की क्रिया से अग्नि उत्पन्न होती है। माँ कालरात्रि के बाल विकराल स्वरूप में बिखरे हुए हैं और इनके गले में पड़ी हुई माला बिजली की तरह चमकती है। देवी कालरात्रि त्रिनेत्रा है। इनके तीन नेत्र ब्रह्मांड की तरह विशाल और गोल हैं। माता चार भुजाधारी हैं, जिनमें से एक हाथ में खड़ग यानी कि तलवार और दूसरे हाथ में लोह अस्त्र है, जबकि तीसरा हाथ अभय मुद्रा में है और चौथा हाथ वरद मुद्रा में है। देवी का ये कल्याणकारी स्वरूप तमाम रिद्धि सिद्धियों को प्रदान करने वाला बताया गया है। देवी इस स्वरूप में अपने भक्तों को काल से बचाती है, यानी कि जो भी भक्त माँ के इस स्वरूप की पूजा करता है उसकी अकाल मृत्यु कभी भी नहीं होती। देवी कालरात्रि की कृपा प्राप्त करने के लिए देवी को गंगा जल, गंध, पुष्प, अक्षत और पंचामृत अर्पण करके गुड़ का भोग लगाना चाहिए और अंत में देवी कालरात्रि का सिद्ध मंत्र जप करना चाहिए। ओम ए ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम कालरात्रि देव्यै नमः। इस मंत्र का 108 बार जप करके आप भी देवी कालरात्रि की असीम कृपा प्राप्त कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हमने देवी भागवत के अनुसार माता कालरात्रि के स्वरूप का वर्णन किया और साथ ही उनका सिद्ध मंत्र भी बताया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable video देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.